अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सऊदी के लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट। ये वीडियो उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट जो लोग अभी सऊदी अरबिया में रहते हैं, क्योंकि सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से एक नई अपडेट दी गई जिसके बारे में आप सभी लोगों को जानकारी होना बेहद जरूरी है। मतलब सऊदी अरब में अभी जो एग्जिट वीजा है उसको लेकर एक नई अपडेट सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से, सऊदी के जवाजात की तरफ से दिया गया। इसके साथ अब आप दोबारा सऊदी अरब में एंट्री नहीं कर सकते हो, इसको लेकर भी एक नया कानून जारी किया गया है जिसके बारे में आप सभी लोगों को जानकारी होना बेहद जरूरी है। और जो रिलेटेड जानकारी वो सारी जानकारी इस वीडियो में आपको बताएंगे, आप जरूर वीडियो पूरा देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिल जाए। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता दें कि आगे हम आपको एग्जिट वीजा और सऊदी में दोबारा एंट्री करने को लेकर अपडेट बताएंगे, लेकिन उससे पहले हम आपको बता दें कि सऊदी के गृह मंत्रालय की तरफ से एक नया बयान दिया गया है जहां पर कहा गया है कि कोरोना वायरस महामारी के बीच में स्थिति काफ़ी ज़्यादा गंभीर थी, लेकिन अभी सक्षम अधिकारियों की तरफ से एक नया बयान दिया गया है जहां पर जो निलंबन है उसको हटाने का निर्णय लिया गया है इंडोनेशिया के गणराज्य के नागरिकों के लिए। मतलब यहां पर इन लोगों को अब सऊदी अरब में एंट्री दी जाएगी। दोस्तों अगली अपडेट मंकी पॉक्स को लेकर है और ये अपडेट आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट हो गई है क्योंकि निश्चित जानकारी आपको अभी तक नहीं मिली होगी। सबसे जरूरी बात यह है कि अगर आप इससे बचना चाहते हो तो आपको कोई भी ऐसी गलती नहीं करना है जैसे कि यौन संबंधित है। इसके अलावा आपको ये भी नहीं करना है कि जो भी रोगी है या किसी की आप चादर या कपड़े उससे मतलब अलग रहना है और इससे ज़रूर दूरी बनाए रखना है। मतलब यहाँ पर आप किसी भी कपड़े का आप उपयोग ना करें, इसके साथ यौन संबंधी भी संपर्क आप ना करें क्योंकि स्वास्थ्य अधिकारियों की तरफ से इसको लेकर चेतावनी दिया गया है। यहाँ पर ब्रिटिश स्वास्थ्य अधिकारियों की तरफ से एक नया बयान दिया गया है जहां पर तिहत्तर नए मामले दर्ज किए गए हैं। टोटल ब्रिटिश राज्य के अंदर तीन सौ से अधिक मामले पाए गए। इसके साथ हम आपको बता दें कि ये जो मंकी पॉक्स होता है वो ज़्यादातर पुरुषों में होता है, इसलिए आप सभी लोगों को सावधान रहना है। दोस्तों सऊदी अरब में अगर आप काम करते हो तो आपको एक इम्पोर्टेंट जानकारी होना चाहिए। मतलब जो भी आप कार्य अनुबंध हस्ताक्षर करते हो तो वहां पर आप छुट्टी को क्लियर तरीके से क्लियर कर लें, क्योंकि वहां पर अगर आप छुट्टी के दौरान कहीं भी जाते हो तो आपका जो मुआवजा है उसके हकदार नहीं होते। उसके साथ नए आदेश के अनुसार यह भी कहा गया है कि आप क्लियर तरीके से नहीं लगवाते हो तो आपको दो महीने से ज़्यादा छुट्टी भी नहीं दिया जाएगा। तो आप इसके लिए पहले ही कपिल से क्लियर कर लें, इसको लेकर कोई दिक्कत नहीं है। बाकी छः महीने तक आपको छुट्टी मिल सकती है, इसको लेकर भी कुछ भी नई अपडेट नहीं दी गई। यहाँ पर क्लियर तरीके से नहीं बताया गया है कि आप दो महीने की ही छुट्टी ले सकते हो। बाकी अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो इसको लेकर तो आप जरूर कमेंट करें। दोस्तों वीडियो में और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको अंतिम निकास वीजा और एग्जिट वीजा के बारे में जानकारी देते हैं। जैसे कि अंतिम निकास वीजा को अरबी में एग्जिट बात कहते हैं। अगर आप सऊदी अरब से अपने देश जाते हो और वहां से दोबारा लौटना चाहते हो सऊदी अरब में, तो ऐसे में आपका अंतिम निकास वीजा जारी किया जाएगा। एक तरह से अस्थायी रूप से आप अपने देश में लौटना चाहते हो, लेकिन अगर आप एग्जिट वीजा जारी करवाते हो तो वहाँ पर आपको कोई शुल्क नहीं देना होता है। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि वहाँ पर आपका जो पासपोर्ट है वो वैध होना चाहिए साठ दिन से ज़्यादा और आपका इकामा भी वैध होना चाहिए। उसके बाद आप ये कार्य कर सकते हो। यहाँ पर कुछ लोगों ने कमेंट किया है कि 2018, 2017, 2016, 15, 12, 10 यानी कुछ भी अगर आप सऊदी में हुरूफ किए हो या आपको सऊदी अरब से भेज दिया गया है एक तरह से जो फिंगर है उसके थ्रू या किसी भी तरीके से आपको भेजा गया है तो आप दोबारा सऊदी अरब में एंट्री नहीं कर सकते हो। आपको लाइफ टाइम के लिए बैन किया जाता है, क्योंकि पहले रूल्स था पाँच साल दस साल उसके बाद आप एंट्री कर सकते हो, लेकिन अब ये रूल्स हटा दिया गया है। अगर आपको किसी भी तरीके से पकड़ा जाता है किसी भी केस में तो आप सऊदी अरब में दोबारा एंट्री नहीं कर सकते हो। बाकी अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स के माध्यम से कमेंट करें।